Hello friend, Aap Dekh rahe ho Hamara Channel Grow Books. तो आज हम फिर से आपके लिए नई बुक लाए हैं, जिस बुक का नाम है Why we work, मतलब पैसों से ऊपर भी ज़िंदगी होता है। तो इनका लेखक का नाम है Barry Schwartz. तो चलिए इस बुक को हम आपको दो लफ्ज़ों में बताते हैं। साल 2015 में रिलीज हुई किताब Why we work आज के दौर के वर्किंग स्टाइल पर सीधा सवाल खड़ा करता है। इस किताब के अध्याय आपको बताएंगे कि आज की वर्किंग स्टाइल में क्या खामी है, साथ ही साथ एक नया ऑप्शन भी बताएंगे। अगर आपको बेहतर ऑप्शन जानना है तो बस अध्याय को समझने की कोशिश शुरू कर दीजिए। यह बुक किसके लिए है? एंट्री लेवल प्रोफेशनल के लिए, एचआर प्रोफेशनल के लिए, ऐसे कामकाजी लोग जिन्हें अपने काम से बोरियत हो रही है। तो चलिए बुक को शुरू करते हैं। अध्याय नंबर एक, दूसरों की ज़िंदगी में बदलाव लाने की कोशिश करिए। क्या कभी आपके मन में सवाल आया है कि हम काम क्यों करते हैं? क्या सिर्फ पैसों के लिए या समाज में अपने स्टेटस के लिए? इन सवालों का जवाब आपको इस किताब में मिल जाएगा। साथ ही साथ वो रास्ता भी मिलेगा जिसकी मदद से आप अपने काम को बेहतर ढंग से कर पाएंगे। अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि आज के समय में लोगों की वर्क लाइफ इम्बैलेंस हो चुकी है। अब आप अपने आप से सवाल करिए कि इसके पीछे का कारण क्या है। इन सभी सवालों का जवाब आपको इस किताब के अध्याय में मिल जाएगा। क्या आप जानते हैं कि आपको काम आपके लिए क्यों महत्वपूर्ण है? भले ही आप इसका सटीक उत्तर जानते हो या फिर नहीं, फिर अपने कभी इसके बारे में ना सोचा हो, लेकिन जो भी आपका जवाब होगा वही बताएगा कि आपका काम आपके लिए कितना ज़रूरी है। आमतौर पर देखा गया है कि लोग अपने काम को तीन पहलू से देखते हैं। पहला, कई सारे लोग तो काम बस इसलिए करते हैं उन्हें पैसा मिल सके, उन पैसे से वो अपने बिल्स या का भुगतान करते हैं, मतलब वो काम को सिर्फ एक जॉब की तरह मानते हैं। दूसरे नंबर में उस तरह के लोग आते हैं जो अपने काम को करियर की तरह लेते हैं। उनका उद्देश्य ये होता है कि काम को प्रोग्रेस होना चाहिए। अधिकतर देखा गया है कि करियर माइंडेड लोग प्रमोशन के लिए काम करते हैं। तीसरा, तीसरे तरह के लोग थोड़े अलग दिमाग के होते हैं। वो काम को खुशी से जोड़ते हैं और देखते हैं कि उनके काम से इस सोसाइटी में क्या पॉजिटिव चेंज आ रहा है।
अब आते हैं मेन मुद्दे पर। आपने भी अपने चारों तरफ बहुत से ऐसे लोगों को देखा होगा जो इन कैटेगरी में फिट होते हैं, लेकिन क्या आपको आपने ऑब्जर्व किया है कि इनमें से आप किस कैटेगरी में फिट होते हैं? खैर, इस सवाल का जवाब तो आपको मिल ही जाएगा। अब हम एक रिसर्च को भी समझ लेते हैं। अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट ने एक रिसर्च की। इस रिसर्च में उन्होंने ये जानने की कोशिश की किस तरह के लोग खुशी के ज़्यादा नज़दीक हैं। <coughs> इस अध्ययन में उन्होंने कई कामकाजी लोगों से बात भी की। रिजल्ट में ये निकल कर सामने आया कि जिन लोगों के काम से दूसरे की ज़िंदगी में पॉजिटिव बदलाव हुआ आ रहा है, वे लोग अपने काम से ज़्यादा खुश भी हैं। ऐसे लोगों को ज़िंदगी की समझ भी बेहतर है। आगे के अध्याय में हम समझेंगे कि आप अपने Employees को ये भरोसा कैसे दिलवाएंगे कि उनके काम से लोगों की ज़िंदगी में फ़र्क पड़ रहा है। अध्याय नंबर दो, क्या काम में मिशन की ज़रूरत है? अगर आप बिजनेस करते हैं तो ये सवाल आपके लिए है कि वो कौन से फैक्टर है जिससे कोई भी बिजनेस बेहतर ढंग से चल सकता है। इस सवाल के जवाब के लिए सैकड़ों तरकीबें मौजूद हैं, लेकिन रियलिटी में तीन फैक्टर है जिससे कोई भी बिजनेस बेहतर ढंग से चल सकता है। ये सभी फैक्टर्स उस बात से जुड़े हुए हैं कि किसी भी कंपनी में Employees के साथ कैसा व्यवहार होता है। तीनों में से पहला फैक्टर है ऑटोनॉमी। ये देखा गया है कि ज़्यादा स्वतंत्रता और ज़्यादा जिम्मेदारी देने से एंट्री लेवल Employees भी मोटिवेट हो जाते हैं। वो ज़्यादा फोकस के साथ उस प्रोजेक्ट पर काम करते हैं। काम करने वालों को जिम्मेदारी के साथ अगर आप स्वतंत्रता भी देते हैं तो उनके अंदर वर्क प्लेस के प्रति ट्रस्ट और ईमानदारी भी बढ़ती है। दूसरा फैक्टर आता है investment. आज के समय में कई कंपनियां को देखा गया है कि वो अपने Employees के स्किल डेवलपमेंट में काफ़ी इन्वेस्टेड करते हैं। ऐसा करने से अल्टीमेट फ़ायदा कंपनी को ही होता है। काम करने वाले को भी लगता है कि उसकी और उसके टाइम की कंपनी की ज़रूरत है। इस तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम करने से Employees का सेंस ऑफ ट्रस्ट कंपनी के प्रति अच्छा होता है। तीसरा और बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर होता है मिशन। इस मिशन को आप सीईओ की स्पीच वाला मिशन नहीं समझ लीजिएगा। ये मिशन वर्क प्लेस वाला, वर्क प्लेस में ऐसा माहौल होना चाहिए कि काम करने वाले के अंदर पॉजिटिव फीलिंग आ जाए। आपका बिजनेस अगर घाटे में भी जा रहा है तो तो भी आपको इन तीन फैक्टर्स को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। अगर आपको ध्यान इन तीन फैक्टर्स पर रहेगा तो आपका बिजनेस आज नहीं तो कल ऊपर की तरफ ग्रोथ होगा ही होगा। इसलिए कमिटमेंट कायम रखिए।
आगे हम समझने की कोशिश करेंगे कि स्ट्रिक्ट मैनेजमेंट से Employees डिमोटिवेटेड क्यों हो जाते हैं। क्या आपने कभी ऐसा जगह काम किया है जहाँ पर आपको लगा हो कि आपका बॉस आपकी गर्दन को पकड़कर बैठा हुआ है? आज के समय में अमूमन देखा जाता है कि ऑफिस में अगर कोई आदमी ठीक से काम नहीं कर पा रहा है तो उसे मोटिवेट नहीं किया जाएगा, बल्कि काम की रीस्ट्रक्चरिंग कर दी जाएगी। रिसर्च में यह देखा गया है कि ओवर स्ट्रक्चरिंग से प्रोडक्टिविटी और इंगेजमेंट में कमी आती है, लेकिन फिर भी आज के दौर के दफ्तरों की यह एक सच्चाई है। ओवर स्ट्रक्चरिंग का जीता जागता परिणाम आपको यूएस की एजुकेशन सिस्टम को देखकर मिल जाएगा। अगर आप अपनी नज़र यूनाइटेड स्टेट्स की टीचिंग स्टाइल पर दौड़ाएंगे तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पर टीचर्स को एक हैवी करिकुलम प्रोवाइड किया जाता है। उस हैवी करिकुलम को ऐसे डिज़ाइन किया जाता है कि एक ठीक ठाक क्वालिटी वाला टीचर भी बच्चों को एक ठीक ठाक एजुकेशन प्रोवाइड कर देता है। इससे होता यह है कि जिस टीचर्स के अंदर वाकई काबिलियत होती है उनके अंदर एक सवाल लगातार उठता रहता है कि वो ये काम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इस तरह की शिक्षा प्रणाली में प्रैक्टिकल टीचिंग की कमी देखने को साफ तौर पर नज़र आती है। ओवर स्ट्रक्चरिंग का एक बुरा प्रभाव ये है कि जो टीचर टीचिंग में अपने एक मिशन के तौर पर जुड़े थे उन्हें ये लगने लगता लगने लगता है कि यह सिर्फ एक जॉब है, क्योंकि अगर आप किसी को कुछ सिखाना चाहते हैं और उसे प्रैक्टिकल तरीके से नहीं सिखाएंगे तो कभी भी आप अपने मिशन पर फोकस या मिशन को पूरा नहीं कर पाएंगे। गौर करने वाली बात यह है कि सिर्फ ओवर स्ट्रक्चरिंग से बस से Employees को motivation कम नहीं होता, बल्कि एक और रीज़न है जो बैक फायर करता है। ये रीज़न है कि इंसेंटिव देना। अब आपके मन में ख्याल आया होगा कि पैसे देने से कैसे motivation कम हो सकता है। चलिए इसको हम एक केस स्टडी से समझते हैं। एक टैंक केसर सेंटर है जो इस बात से स्ट्रगल कर रहा है कि पेरेंट्स अपने बच्चों को लेने देर से बाद आते हैं। अधिकतर पेरेंट्स लेट हो जाते हैं, जिसके कारण डे केयर सेंटर को काफ़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। एक दिन डे केयर सेंटर ने फ़ाइन लगाना चालू कर दिया। अब जो पेरेंट्स अपने बच्चों को समय से नहीं लेने नहीं आएंगे उनको एक निश्चित अमाउंट ऑफ मनी पे करना पड़ेगा। इसके रिजल्ट ने डे केयर सेंटर को चौंका दिया। जब रिजल्ट आया तो देखने को मिला कि पहले की अपेक्षा ज़्यादा पेरेंट्स अपने बच्चों को लेने ले, लेने लेट आते हैं। इसके पीछे का अब रीज़न ये था कि उनको एक ऑप्शन मिल गया है कि वह पैसों पे करके लेट आ सकते हैं। अध्याय नंबर तीन। अध्याय नंबर चार। हमें ह्यूमन नेचर को भी समझने की कोशिश करनी चाहिए। आज के समय में डिस्कवरी और इनोवेशन को लोग एक ही समझने लगते हैं।
अध्याय नंबर तीन, हमें ह्यूमन नेचर को भी समझने की कोशिश करनी चाहिए। आज के समय में डिस्कवरी और इनोवेशन को लोग एक ही समझने लगते हैं, लेकिन इन दोनों शब्दों में काफ़ी ज़्यादा अंतर है। डिस्कवरी तब होती है जब वह चीज़ पहले से एग्जिस्ट करती है। रही बात इनोवेशन की, तो वह इंसान करता है। जब भी इंसान कोई नया चीज़ बनाता है तो उसे इनोवेशन कहा जाता है। अठारहवीं शताब्दी की आखिरी में एडम स्मिथ ने एक थ्योरी दी थी। इस थ्योरी के अनुसार वर्क पैलेस में लोग और अच्छे से काम करेंगे अगर हम उन्हें इंसेंटिव के तौर पर पैसे दें। अगर आपने गौर किया हो तो आज के वर्किंग कल्चर में इस थ्योरी को अपना लिया गया है, लेकिन हमने पिछले अध्याय में पढ़ा कि इंसेंटिव मेथड बैकफायर भी करता है। सवाल ये उठता है कि हम आज भी ऐसा क्यों सोचते हैं कि इंसान पैसे से मोटिवेट होता है। ऐसा इसलिए भी हम सोचते हैं क्योंकि कई सारी थ्योरी में ये बात कही गई है कि अब हमने अपने नेचर में ये बात बैठा ली है कि हम सिर्फ पैसों से ही मोटिवेट हो सकते हैं। क्या ये एक सही अप्रोच है? जवाब है नहीं। इसी को हम आगे समझने की कोशिश करते हैं। कंपनियों को खुद से कुछ सवाल पूछने चाहिए। अगर कोई आपसे सवाल करे कि आप उस फैक्ट्री से शर्ट खरीदेंगे जहां चाइल्ड लेबर काम करते होंगे, एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसका जवाब दूसरा होगा और इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से दूसरा। हम लोगों में से कई लोगों को समझ में नहीं आएगा कि इस सवाल का जवाब कैसे दें। आज के दौर में अर्थशास्त्री नफ़ा और नुकसान प्रॉफिट के तर्ज पर ही नापते हैं, लेकिन अब समय आ गया है कि कंपनियों को खुद से कुछ सवाल करने चाहिए। इन सवालों की शुरुआत होती है तीन सिंपल तरीके से। वो ये है कि क्या, क्यों और कैसे। Employees के टास्क का पर्पस क्या है, इससे क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट क्रिएट होगा, Employees टास्क कैसे पूरा कर रहे होंगे, आप अपने वर्क पैलेस में कब चेंज लगा लाने को तैयार होंगे। अधिकतर देखा गया है कि कंपनियां तीसरे सवाल का जवाब देने से बचती है। ये बात भी सही है कि मौजूदा समय में इकोनॉमी की हालात उतना सही नहीं है जितनी होनी चाहिए, इसलिए अगर आप वेट करेंगे अपने वर्क पैलेस में चेंज करने की तो देरी होती जाएगी। इसलिए आपको बता दें कि तीसरे सवाल का जवाब है अभी। हाँ, अभी अभी ही आपको तैयार होना चाहिए अपने वर्क पैलेस में चेंज लाने के लिए। तैयारी ही बचाव है। कुल मिलाकर फाइनेंशियल इंसेंटिव पर पूरी तरह से निर्भर हो जाने से आपको Employees डिमोटिवेट हो जाएंगे। इसलिए अब समय आ गया है कि पुराने तरीके से हटकर कुछ नया किया जाए। अगर आप अपने वर्क प्लेस को motivated और पॉजिटिव बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने Employees पर ट्रस्ट करना शुरू कीजिए। उन्हें एहसास दिलाइए कि इस कंपनी को उनकी ज़रूरत है। उनके अंदर वैल्यूज़ का निर्माण करिए। अगर आपके Employees खुश रहेंगे तो आपका वर्क प्लेस अपने आप पॉजिटिव रहेगा। क्या करें? सोशल इंसेंटिव की शुरुआत करिए। अगली बार जब आप अपने Employees को मोटिवेट करना चाहो तो उनके सामने पैसे मत रख दीजिएगा, बल्कि उन्हें पॉजिटिव जिम्मेदारी का एहसास दिलाइएगा। उदाहरण के लिए अगर आपकी कंपनी का काम कार बेचने का है तो फिर आप कार के ओनर को भी इनवाइट कर सकते हैं। उनके पॉजिटिव एक्सपीरियंस को Employees के साथ साझा कर सकते हैं। ऐसा करने से आप Employees के अंदर एक पॉजिटिव फीलिंग का निर्माण करेंगे। एक बात तो हमेशा आप ध्यान रखिए कि पैसों से कुछ चीज़ें ही खरीदी जा सकती है, लेकिन अच्छे व्यवहार से आप इंसानों के दिलों को जीत सकते हैं। इसलिए हमेशा कोशिश करिए कि आप अपने Employees का दिल जीत सके। अगर आपने ये कर लिया तो समझ जाइए कि आपने आधी जंग जीत ली। इस एक कदम से आपके ऑफिस की पूरी रूपरेखा ही चेंज हो जाएगी। आपका वर्क प्लेस motivated और खुशनुमा हो जाएगा।